पूरे विश्व में यदि किसी देश के लोग खाने के सबसे ज़्यादा शौकीन हैं तो वो है हम भारतीय। भारत देश में राज्यों के हिसाब से खान पान में बदलाव देखा जाता है। यही वजह है कि यहाँ मिलने वाले विभिन्न प्रकार के भोजन को ग्रहण करने के लिए लोग दूर दूर से चले आते हैं। अगर बात करें नाश्ते की तो जिस तरह से दक्षिण भारत में डोसा इडली, पंजाब में पराठे, महाराष्ट्र में वड़ा पाव काफ़ी ज़्यादा मशहूर है। ठीक उसी तरह से उत्तर भारत में लोग नाश्ते में कुरकुरी पूड़ी और आलू की सूखी सब्ज़ी खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। ये एक ऐसा नाश्ता है, जिसे यात्रा के दौरान भी लोग ले जाना पसंद करते हैं। बच्चों के टिफ़िन से लेकर बड़ों की नाश्ते की थाली तक में अगर पूड़ी और आलू की सब्ज़ी परोसी जाए तो दिन बन जाता है। ऐसे में इस लेख में हम आज आपको आसान तरह से मेथी की पूड़ी और चटाकेदार आलू की सब्ज़ी बनाना बताएँगे। मेथी पूड़ी बनाने के लिए सामान। कसूरी मेथी, आटा, बेसन, सूजी, नमक, अजवाइन, तेल विधि। पूड़ी बनाने के लिए सबसे पहले एक परात में गेहूँ का आटा छानकर निकाल लें। इसके बाद इसमें सूजी और बेसन मिक्स करें। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद कसूरी मेथी, नमक, अजवाइन मिलाएँ। इसके बाद इसमें थोड़ा सा तेल डालकर इसका आटा गूंथ लें। आटा गूंथने के बाद अब इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। कुछ देर बाद इस आटे से छोटी छोटी लोई बनाएँ और फिर इसे पतला बेलकर गर्म तेल में कुरकुरा होने तक तल लें। एक एक करके सभी पूड़ियों को अच्छी तरह से सेंक के अलग रख लें। आलू की सूखी सब्ज़ी बनाने का सामान। आलू उबले धनिया पाउडर एक टीस्पून जीरा, आधा टीस्पून हल्दी, एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला, नमक, धनिया पत्ती, हरी मिर्च, तेल विधि। इस चटाकेदार सब्ज़ी को बनाने के लिए सबसे पहले आलूओं को आधा आधा इंच के टुकड़ों में काट लें। इसके बाद एक कड़ाही में तेल गर्म करके इसमें हरी मिर्च डालें और उसे भूनें। अब मिर्च भूनने के बाद उसमें हल्दी, जीरा, गरम मसाला और धनिया पाउडर डालकर भूनें। मसाला तैयार होने के बाद इसमें उबले हुए आलू डालें और चमचे की मदद से इसे सही से मिक्स करें। ध्यान रखें कि ये आलू कड़ाही में चिपके नहीं। अब आखिर में इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालें और फिर कुछ देर पकाने के बाद गैस बंद कर दें। गैस बंद करने के बाद इसे सजाने के लिए आलूओं में ऊपर से धनिया पत्ती डालें और सही से मिक्स करें। अब आपकी आलू की सब्ज़ी और पूड़ियाँ तैयार हैं। कोशिश करें कि पूड़ी गर्मागर्म ही परोसें। इसके साथ नाश्ते में चाय देना तो कतई ना भूलें। चाय से इसका स्वाद और बढ़ जाएगा।